Hello students, class 11 chemistry. Last time पे हमारा chapter number third classification and periodicity of the element, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था, उसकी मेन मेन टॉपिक। नेक्स्ट है चैप्टर नंबर फोर और unit four, chemical bonding and molecular structure. What is chemical bonding? अब एलिमेंट्स हैं आपस में, उनके बीच में कुछ अट्रैक्टिव फोर्सेज होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से एक दूसरे को कंबाइंड रखते हैं और बॉन्ड फॉर्म होते हैं। तो ये सब आप टेंथ में पढ़ चुकी हो प्रीवियस क्लासेस में, फिर से एक थोड़ा सा रिवाइंड हो जाएगा। तो what is chemical bonding? The attractive force which hold together the constituent particle, atom, ion और मॉलिक्यूल। पार्टिकल कुछ भी हो सकता है, चाहे वो एटम की फॉर्म में हो, चाहे वो आयन, चाहे मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में। In a chemical species, chemical species known as chemical bond. कोई भी दो एटम या दो आयन के बीच में अगर अट्रैक्टिव फोर्स है, it means वो किसी बॉन्ड की वजह से क्या है, कंबाइंड है to form a chemical bond. Why do atom combine? अब ये एटम जो है, आयन या मॉलिक्यूल, आपस में कंबाइन क्यों होते हैं? The cause of combination between atom based upon the understanding of electronic configuration of noble gases. इसका एक रीज़न है, बहुत बहुत बड़ा रीज़न है कि हर एलिमेंट या हर एटम, आयन, मॉलिक्यूल ये चाहता है कि वो स्टेबल हो जाए, ठीक है। अब स्टेबल क्यों होना चाहता है? क्योंकि वो अगर अनस्टेबल फॉर्म में है, यानी कि उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई है। स्टेबिलिटी जब मेंटेन हो जाती है किसी भी एटम या मॉलिक्यूल की, it means वो लोअर एनर्जी को अचीव कर लेते हैं। तो हर कोई, अ, कम से कम एनर्जी में अपने आप को स्टेबल करना चाहता है। तो स्टेबल, अ, सबसे ज़्यादा एलिमेंट कौन से होते हैं? Noble gas. आपने पढ़ा है नोबल गैस कैसी होती है, स्टेबल गैस होती है। तो, अ, केमिकल बॉन्डिंग क्यों होती है? To achieve the noble gases configuration और स्टेबिलिटी, उसको अचीव करने के लिए नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन को, यानी कि अपने ऑक्टेट को आउटर मोस्ट शेल में इनके ऑक्टेट, अ, एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने के लिए आपस में क्या करती हैं, केमिकल कॉम्बिनेशन करती हैं। अब वो केमिकल कॉम्बिनेशन की फॉर्म डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है कि कौन सा मॉलिक्यूल कौन सा, अ, बॉन्ड प्रेफर करता है। Noble gases has octet complete, two electron और एट इलेक्ट्रॉन। नोबल गैसेस ऑक्टेट आपको याद होगा कि उत-, उसके आउटर मोस्ट शेल में या तो टू इलेक्ट्रॉन होने चाहिए या तो एट इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, तब हम उसको बोल सकते हैं इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। लाइक हीलियम, हीलियम के टू होते हैं, अ, तो it is a inert gas या noble gases. Neon, argon also the noble gases. अब ये, अ, रीज़न था कि why do atoms combine, the tendency to acquire noble gas configuration, ताकि वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को एक्वायर कर लें, अचीव कर लें और ऑक्टेट रूल को, ऑक्टेट रूल यानी कि N S two N P six, outer most shell में उसके एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट होने चाहिए, N S two N P six configuration achieve करना चाहता है हर atom. Second, tendency to acquire minimum energy and stability, और हर एलिमेंट या एटम ये चाहता है कि कम से कम एनर्जी में यूज़ करके वो स्टेबल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, इसलिए केमिकल बॉन्डिंग होती है। एक रीज़न इसका ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन या ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, दूसरा रीज़न ये वो स्टेबल होना चाहती है। अब स्टेबल कब होंगी? अ, कम से कम एनर्जी को एब्जॉर्ब करके।
Then Lewis symbol, Lewis symbol आप पढ़ चुके हैं। In a molecule valence electron, आपको पता है आप जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं किसी भी एलिमेंट का, मे बी वो आयन फॉर्म में हो, मे बी वो एटम फॉर्म में हो, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते समय उसका आउटर, उनके शेल्स में इलेक्ट्रॉन आप फिल करते हैं। तो in a molecule valence electron participate in bond formation, so these valence electron represent by placing dot structure around the symbol of the element. जित किसी भी एलिमेंट के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, यानी कि आउटर मोस्ट सेल, सेल में सबसे बाहर की जो शेल है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं उसको हम एक डॉट से शो करते हैं उस एलिमेंट का जो भी सिंबल होगा, ठीक है, जो भी उस एलिमेंट का सिंबल होगा उसके अराउंड, उसके चारों तरफ जितने उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन यानी कि आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसको डॉट से शो करते हैं। फॉर एग्जांपल आपको दिख रहा होगा N A eleven, eleven N A sodium का क्या होता है एटॉमिक नंबर, इसका हम जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे टू एट वन, तो इसके आउटर मोस्ट शेल में, सबसे बाहर वाले शेल में के एल एम, एम शेल में वन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो इसके जब हम लुईस सिंबल या लुईस स्ट्रक्चर शो करेंगे तो इसके एलिमेंट का जो सिंबल है सोडियम के सिंबल में N A outer most shell में कितने इलेक्ट्रॉन है वन, तो एक डॉट से शो करेंगे। जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, may be two, may be three और फोर, आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उसको हम उस डॉट से शो करेंगे। For example oxygen, oxygen the atomic number is eight, the electronic configuration is two is two and six, तो आउटर मोस्ट शेल में इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन है। तब इसका लुईस स्ट्रक्चर हम शो करेंगे। ऑक्सीजन में दो आप देख सकते हैं, टू इलेक्ट्रॉन, ये रहे दो इलेक्ट्रॉन, ये रहे टू इलेक्ट्रॉन, ये रहे टू, तो और आउटर मोस्ट शेल में इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो उनको डॉट स्ट्रक्चर से शो करते हैं। Then M G two positive two eight, M G two positive, M G का होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व टू पॉजिटिव चार्ज लगा है यानी कि इसने दो लॉस किए हैं, तो ट्वेल्व की जगह कितने हो जाएंगे आउटर एट हो जाएंगे आउटर मोस्ट शेल में। तो आउटर मोस्ट इसकी ऑक्टेट कंप्लीट है, M G two positive eight electron show कर रहे हैं, ये देखो टू ये टू ये टू ये टू ये एंड टू पॉजिटिव चार्ज है क्योंकि इसने टू इलेक्ट्रॉन लॉस किए हैं। Then octet rule and modes of chemical combination. According to electronic theory of the chemical bonding, atom achieve the stable octet. Electronic theory के अकॉर्डिंग केमिकल एटम अचीव करना चाहते हैं स्टेबिलिटी को, ऑक्टेट को कंप्लीट करना चाहते हैं when they are linked by a chemical bond, जब वो किसी भी केमिकल बॉन्ड के थ्रू कंबाइंड होते हैं। Atom combined either by a transfer of electron और by a sharing of electron in order to have octet in their valence shell. अब एटम की कॉम्बिनेशन की जो फॉर्म होगी वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। क्या हो सकता है वो ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन करें, इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफ़र से बॉन्डिंग हो, या फिर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। तो जब ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है it means वो आयनिक बॉन्ड है, ये आप टेंथ में पढ़ चुके हैं। और जब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है तो it means covalent bonding होगी।
फिर लिखा भी है ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन। जब ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, एक इलेक्ट्रॉन, एक जो स्पीशीज़ होगी वो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगी और एक एक जो स्पीशीज़ होगी उस उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगी। तो ये ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। आयनिक बॉन्ड फॉर्म होते हैं ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन से। देन शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, जब शेयरिंग होती है, एक एक की शेयरिंग करते हैं, दो दो की शेयरिंग करते हैं, सब आप पढ़ चुके हैं। टू दो कोवेलेंट कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म होता है। केमिकल बॉन्ड आपको थ्री टाइप्स के आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, but most important ionic and covalent bond. Coordinate bond आपका ट्वेल्थ में आपके सिलेबस में ब्रॉड लेवल में है, बट यहाँ पे आपको आयनिक एंड कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ना है। Firstly is ionic bond. When a bond is formed, अब बॉन्ड कब फॉर्म होगा? Is formed by the transfer of one or more valence electron. जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो, जिनके किसी भी एलिमेंट या किसी भी एटम के आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके ट्रांसफ़र से एक valence electron of one atom to another, एक एटम से दूसरे एटम में क्या होता है, ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। क्यों होता है? To complete their octet, octet को कंप्लीट करने के लिए and acquire stable gas configuration या stable noble gas configuration, the bond is called ionic bond. और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड, इसी को हम इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोल देते हैं। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन जब होता है, आपको पता है, आपने ये सब पढ़ चुके हो, ion formation, loss of electron होता है तो पॉजिटिव आयन फॉर्म होते हैं और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो नेगेटिव आयन फॉर्म होते हैं। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव आयन किस तरीके से आयनिक बॉन्ड फॉर्म करते हैं? Electrostatic force of attraction, opposite, जो अपोजिट चार्जेस हैं इनके बीच में, इलेक्ट्रोस्टैटिक, इनके अपोजिट चार्ज के बीच में, इनके बीच में फोर्स लगता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जिसको बोलते हैं, electrostatic force between oppositely charge ion, यही फोर्स एक तरीके से आयनिक बॉन्ड है, ठीक है। For example ionic bond of the N A C L, N A C L एक आयनिक बॉन्ड है। एन ए, एन ए के आउटर मोस्ट शेल में आपको पता है टू एट वन होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो वन को हमने एक इलेक्ट्रॉन को इसके एक इलेक्ट्रॉन डॉट से शो किया है। क्लोरीन के पास अब वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन होते हैं तो सेवन इलेक्ट्रॉन शो किए हैं। अब ये एन ए एक इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, लॉस करेगा to form the N A positive and C L negative इसी इलेक्ट्रॉन को जो एन ए पॉजिटिव ने लॉस किया उस इलेक्ट्रॉन को गेन करता है to form the C L negative ion. अब ये क्या बन चुके हैं, पॉजिटिव आयन है नेगेटिव आयन, इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है to form the ionic bond, N A positive and C L negative. Then what, what factors which affect the formation of ionic bond, ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो आयनिक बॉन्ड को अफेक्ट करेंगे। First is low ionization enthalpy of an atom, the greater is the ease of losing the valence electron. Low ionization enthalpy का मतलब है जिस आयन में कंफर्म, कन्वर्ट करने के लिए यानी पॉजिटिव आयन बनने के लिए कम से कम एनर्जी उसको लगे ताकि वो अपने इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर दे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है लो आयनाइजेशन एंथैल्पी, आयन में कन्वर्ट करने की जो लिए जो एनर्जी यूज़ हो रही है वो कम से कम हो, ताकि ज़्यादा इफेक्टिव आयनिक बॉन्ड बने, आयनिक बॉन्ड आसानी से बन जाए। ज़्यादा एनर्जी लगे तो आयनिक बॉन्ड आसानी से नहीं बनेगा। तो low ionization enthalpy of an atom, the greater in is the ease of losing of valence electron to form the positive ion. Second is high electron gain enthalpy. High electron gain enthalpy, electron gain enthalpy आपको पता है एक्सेप्टेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन, वो एंथैल्पी जो इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्ट करने में यूज़ होती है। हायर द वैल्यू, अगर नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, it means वो इलेक्ट्रॉन को बहुत फास्टली अट्रैक्ट करेगा, गेन करेगा, greater will be the ease of formation of an ion. तो पॉजिटिव आयन यानी कि, अ, कैटायन बनने की फॉर्म क्या है कि लो आयनाइजेशन एंथैल्पी होनी चाहिए, सेकेंड है हाई इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होनी चाहिए, तब आयनिक बॉन्ड स्ट्रांगली फॉर्म होते हैं। Second, third is high lattice enthalpy. Lattice enthalpy greater will be the ease the formation of ionic bond. Ionic bond के फॉर्मेशन के लिए लैटिस एनर्जी का मतलब उसको ब्रेक करने के लिए, आयंस में ब्रेक करने के लिए जितनी एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है वो अगर ज़्यादा है तो आसानी से आपका आयनिक कंपाउंड फॉर्म हो जाता है। Notice what is lattice energy और enthalpy, the amount of energy released, वो एनर्जी का अमाउंट जब रिलीज होता है कब, when one mole of ionic crystal is formed from its constituent ion, ion के कंबाइन होने से जो फॉर्म होता है तब एनर्जी जो रिलीज होती है उसको हम लैटिस एनर्जी बोलते हैं। This is delta H. Delta H equals to negative value of the potential energy, negative value of the potential energy, delta minus U लिखा है यहाँ पे। एम पॉजिटिव, यहाँ पर कोई, अ, पॉजिटिव आयन है, cation, uh, combines with negative ion, anion to form the MX, this is ionic bond, the energy is released, this is called the lattice energy, delta H. Then size of ion, size of ion means अगर आयन का साइज, साइज ऑफ आयन की size of ion Latin, lattice energy को किस तरीके से अफेक्ट करता है, जितना छोटा साइज होगा, ठीक है, साइज छोटा है it means उसके जो इलेक्ट्रॉन हैं न्यूक्लियस से ज़्यादा अट्रैक्टिव फोर्स से कंबाइन है, तो उसको ब्रेक करने के लिए हमें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसीलिए जितना छोटा साइज़ होगा लैटिस एनर्जी उतनी ही ज़्यादा होगी। इसीलिए यहाँ पे लिखा है size of ion is inversely proportional to, uh, inversely proportional to lattice energy, this is delta H. यहाँ पर चार्ज लिखा है, चार्ज के केस में आपको यहाँ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं होता, जितना ज़्यादा चार्ज होगा, ठीक है, उतनी ज़्यादा आपको लैटिस एनर्जी ज़्यादा होगी। यहाँ पे आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लिखेंगे डेल्टा एच के, directly proportional to delta H. Charge direct, जो हमारी लैटिस एनर्जी है वो चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। जितना ज़्यादा चार्ज है, चार्ज ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन उतनी ही अट्रैक्टिवली कंबाइंड होंगे, और ज़्यादा अट्रैक्टिवली कंबाइंड है it means उनको ब्रेक करने के लिए, आयन में कन्वर्ट करने के लिए उतनी ज़्यादा लैटिस एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। तो चार्ज इज, ये यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, charge is directly proportional to delta H, means charge greater the charge, lattice energy will be greater.
Second, what is covalent bond? Covalent bond आप पढ़ चुके हैं। What is covalent bond? The bond formed, वो बॉन्ड तब फॉर्म होता है जब एटम्स के बीच में इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। May be one one electron की शेयरिंग हो, मे बी टू टू इलेक्ट्रॉन की हो, मे बी थ्री थ्री इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, डिपेंड करता है कि उनको कितने की शेयरिंग करनी है। Covalent bond, the bond formed by mutual sharing of electrons between combining atom of the same और डिफरेंट एलिमेंट। हो सकता है सेम एलिमेंट के बीच में शेयरिंग हो इलेक्ट्रॉन की, हो सकता है डिफरेंट एलिमेंट के बीच में हो। This is called the covalent bond. For example H two, यहाँ पे एच टू है, सिमिलर एटम है, एच एच जो है, एक हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, दूसरे हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इनकी आउटर मोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो ये वन वन की शेयरिंग करते हैं to form the covalent bond. और तो एक एक की शेयरिंग करते हैं तो सिंगल बॉन्ड आता है, ये आप टेंथ में पढ़ चुके हैं। वन वन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो single bond, one pair share electron. O two के केस में सेकेंड एग्जांपल ओ टू का है। ओ टू में आउटर मोस्ट शेल में या वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके सिक्स होते हैं, तो ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए सिक्स होता है तो उसको टू की जरूरत है, ये टू टू की शेयरिंग कर लेते हैं to form the stable complex and stability maintain. दो दो की शेयरिंग होगी तो उनके बीच में two pair of electron sharing to form the double bonded, दो की शेयरिंग होती है तो डबल बॉन्ड आता है। ऐसे ही H two S, for example H two S ये डिफरेंट एलिमेंट है, सल्फर के आउटरमोस्ट शेल में होते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन। अब ये एक एक हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करती हैं टू फॉर्म ऑक्टेट, अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। हाइड्रोजन को भी अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत होती है, क्योंकि उसके ऑलरेडी वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, वन होते हैं, तो वो अपने वन को शेयरिंग करता है तो उसके दो इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाते हैं to form the helium, helium like, uh, electronic configuration. तो एच टू एस फॉर्म होता है इस तरीके से, दो hydrogen bond combined with the single bonded. What formal charge? The difference between the number of valence electron in an isolated or free atom and the number of electron assigned to that atom to that atom in a Lewis structure. Formal charge, ये आपका बहुत क्वेश्चन आता है निकालने के लिए कि फॉर्मल चार्ज किस तरीके से निकाला जाता है। What is formal charge? Total number of valence electron. किसी भी फ्री एटम की हम बात करें कि फ्री एटम पर कितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, उसके आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं वही उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, minus total number of non bonding यानी कि लोन पेयर, लोन पेयर जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते उनको बोलते हैं। Total number of non bonding या lone pair electron minus one upon two total number of bonding electron, bonding में कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका हाफ। ठीक है, तो फॉर्मल चार्ज का आपको फॉर्मूला आना चाहिए कि formal charge equals to valence electron minus lone pair electron minus half bonding electron और शेयर्ड इलेक्ट्रॉन।
For example ozone molecule, ozone molecule में ओजोन मॉलिक्यूल का हम स्ट्रक्चर जब ड्रॉ करेंगे लुईस स्ट्रक्चर, इस तरीके से ये फॉर्म करते हैं। सेंटर ऑक्सीजन को हमने ऑक्सीजन नंबर वन से शो किया है और साइड वाले को टू से ऑक्सीजन, इनकी रेटिंग कर दी हमने कि ये वन नंबर है, टू नंबर है, थ्री नहीं है, तो आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाएगा कि कौन से ऑक्सीजन की हम बात करें। तो सेंटर वाले को हमने वन नाम दिया है, सेकेंड वाले को टू एंड थर्ड। सेंटर और लेफ्ट हैंड साइड में जो ऑक्सीजन है ये दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करते हैं टू फॉर्म द ऑक्टेट अपना कंप्लीट करते हैं। तो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने पर डबल बॉन्ड फॉर्म करते हैं और इसका अपना एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन बच जाता है वन ऑक्सीजन नंबर वन पे और ऑक्सीजन नंबर टू पे दो लोन पेयर बच जाते हैं। ऐसे ही ये एक एक इलेक्ट्रॉन की जब शेयरिंग करते हैं थर्ड वाले ऑक्सीजन से, सेंटर वाला ऑक्सीजन, ऑक्सीजन नंबर वन, इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहे होंगे, non bonding electron does not participate in the bonding, only एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है टू फॉर्म द ऑक्टेट। अब हम इनकी फॉर्मल चार्ज निकालेंगे पर एटम, ठीक है, एक एक एटम की हम निकालेंगे फॉर्मल चार्ज। सेंट्रल एटम की हम बात करें oxygen number one, formal charge of oxygen number one उसकी बात करें तो सब ऑक्सीजन जितने भी हम यहाँ पे ऑक्सीजन देख रहे हैं सबका वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो सेम ही रहेंगे, six equals to six minus two Q आया, two is the lone pair. आप देख रहे होंगे फर्स्ट नंबर वाले ऑक्सीजन में लोन पेयर कितने हैं आपको बचे हुए जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, two minus half valence electron. Valence electron का मतलब है ये बॉन्डिंग में कितने पार्टिसिपेट करें। आप सेंटर वाले ऑक्सीजन को देखिए, वो सेकंड वाले ऑक्सीजन के साथ दो दो की पेयरिंग कर रहा है, तो दो दो की, दो की पेयरिंग हो रही है यानी कि फोर इलेक्ट्रॉन, और इधर सिंगल बॉन्ड थर्ड वाले से, तो कितने हो गए फोर और वन, फोर और two six, six electron bonding, bonding में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो one upon two into six, इसको सॉल्व करेंगे तो प्लस वन आएगा, यानी कि ऑक्सीजन नंबर वन पर कौन सा फॉर्मल चार्ज है, प्लस वन। ऐसी ऑक्सीजन नंबर टू का हम निकालेंगे equals to six, valence electron same ही रहेंगे, सिक्स माइनस फोर है यहाँ पे आपको नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन दिख रहे होंगे, lone pair electron four minus half, इसने बॉन्डिंग में डबल बॉन्ड फॉर्म किया है सेंट्रल वाले ऑक्सीजन के साथ, तो डबल बॉन्ड के लिए कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं, फोर इलेक्ट्रॉन। अगर सिंगल बॉन्ड है तो टू इलेक्ट्रॉन, एक एक की शेयरिंग होगी तो टू इलेक्ट्रॉन, और दो डबल बॉन्ड है यानी कि दो दो की शेयरिंग होगी तो टोटल इलेक्ट्रॉन फोर हो जाते हैं, one upon two into four, तो टोटल चार्ज इस पे जो है फॉर्मल चार्ज सेकंड वाले ऑक्सीजन पर जीरो। ऐसी थर्ड वाले ऑक्सीजन का आप जब निकालेंगे formal charge equals to six, valence electron same ही रहेंगे, सिक्स माइनस, इसमें नॉन बॉन्डिंग आपको इलेक्ट्रॉन दिख रहे होंगे, six minus one upon two, एक एक की शेयरिंग हुई है, सिंगल बॉन्ड आपको दिख रहा है यानी कि बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट केवल दो ही इलेक्ट्रॉन ने किया है, तो टू से two cancel equals to minus one, solve करने के बाद माइनस वन, यानी कि ऑक्सीजन नंबर वन पर प्लस वन चार्ज आएगा formal charge, oxygen number two पर जीरो एंड ऑक्सीजन नंबर थ्री पर माइनस वन फॉर्मल चार्ज। इस तरीके से हम फॉर्मल चार्ज निकालते हैं। Next is what is coordinate covalent bond. Another covalent type of bond in which both the electron in the shared, shared pair comes from one atom. इस बॉन्डिंग में क्या होता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड तब बनता है कि एक एक एटम जो होगा, एक एलिमेंट, वो अपने पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा और एक, एक स्पीशीज़ उसको एक्सेप्ट करेगी। शेयरिंग नहीं होती, शेयर्ड, शेयरिंग होती है बट उसको एक एक्सेप्टर का काम करता है और एक डोनर का काम करता है। This is called the coordination bond. This type of bond form between ऐसी, अ, स्पीशीज़ के बीच में बनता है कि एक स्पीशीज़ तो डेफिशिएंट हो, मतलब उसके पास इलेक्ट्रॉन की कम हो, एटलीस्ट टू इलेक्ट्रॉन उसके पास कम हो, वाइल जो दूसरी स्पीशीज़ हो इट मीन्स उसके पास ऑलरेडी एक्वायर्ड है स्टेबल नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, यानी उसका अपना ऑक्टेट कंप्लीट हो, ठीक है। तो ऐसी स्पीशीज़ यहाँ पे पार्टिसिपेट करती है कोऑर्डिनेट बॉन्ड के फॉर्मेशन में। तो electron deficient species act as a acceptor, accept करती है, यानी कि उसको इलेक्ट्रॉन की कमी है तभी वो एक्सेप्ट कर रही है। इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इसके पास ऑलरेडी बहुत सारे हैं, यानी कि स्टेबल, स्टेबिलिटी को ये अचीव कर चुकी है, which have a electron fair for donation, donate करने के लिए इसके पास इलेक्ट्रॉन है तो इसलिए डोनर की तरह एक्ट करती है। तो जो डोनेट करती है और जो एक्सेप्ट करता है उसकी तरफ एरो आता है और इस बॉन्ड को हम putting this type of bond इस एरो से शो करते हैं, इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड को। डोनर की, एक्सेप्टर की तरफ एरो आता है और उसकी टेल पार्ट जो रहता है वो डोनर की तरफ रहता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक स्पीशीज़ है N H three. N H three की आप जब बॉन्डिंग देखेंगे तो ये, हाँ, हाइड्रोजन के तीन, अ, एटम के साथ कंबाइंड होकर अपना ऑक्टेट तो कंप्लीट कर लेता है, क्योंकि इसके आउटर मोस्ट शेल में नाइट्रोजन के फाइव होते हैं और हाइड्रोजन से ये एक एक की शेयरिंग करता है, तो इससे ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेता है। बट इसके पास उसके बाद एक लोन पेयर बच जाता है नाइट्रोजन के पास, तो ये नाइट्रोजन, अ, डोनर की तरह एक्ट करता है to the, to give the this lone pair electron, किसी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ को डोनेट करके कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म कर सकता है। तो H positive act as a electron deficient species, यहाँ पर ये एक्सेप्टर की तरह एक्ट करेगा। एच पॉजिटिव मीन्स पॉजिटिव है, वैसे यहाँ पर हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है बट यहाँ पे पॉजिटिव लगा है, इट मीन्स ये भी उसने डोनेट कर दिया है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन के पास एक भी इलेक्ट्रॉन है, तो ये इसकी स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए हाइड्रोजन को अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है to form the coordinate bond. तो एरो आप देख रहे होंगे, जिसने एक्सेप्ट किया एरो उसकी तरफ है, टेल पार्ट जिसने डोनेट किया उसकी तरफ है। लाइक ओजोन, ओजोन में भी सिमिलरली है, अ, oxygen, O two react with the single atom oxygen, oxygen oxygen के बीच में डबल बॉन्डिंग होती है, बट ये, अ, इनके पास ऑलरेडी एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है to give the electron deficient species. Third वाले ऑक्सीजन को ये इलेक्ट्रॉन क्या कर देते हैं, अ, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देते हैं to form the coordinate bond. तो ये एरो वाले जो बॉन्ड है इनको हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलते हैं। नेक्स्ट है bond parameter. Bond parameter first is bond length. What is bond length? The equilibrium distance between the centres of the nuclei. अब दो एटम आपस में बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, दो मॉलिक्यूल आपस में बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, तो उनके स-, न्यूक्लियाइज के बीच में कुछ डिस्टेंस होगा, ठीक है, उन जो सेंटर होंगे, न्यूक्लियस के जो सेंटर होंगे उनके बीच में कुछ डिस्टेंस होगा ऑफ टू बॉन्डेड। इनके बीच के डिस्टेंस को ही, न्यूक्लियस न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस को ही हम बोल देते हैं बॉन्ड लेंथ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक कोई एटम है ए और एक कोई एटम है बी।
यहाँ से यहाँ तक की इस एटम के, एटम ए के एटम बी से जो ये डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, इसको हम बोलते हैं बॉन्ड लेंथ। तो R bond length of the R A B क्या हो जाएगा, R A plus R B, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आर ए और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आर बी, तो इन दोनों का सम होता है bond length. Bond length is the sum of the two covalent radii, दो covalent radii of atom, this is called the bond length. अब बॉन्ड लेंथ को हम कैसे, अ, किन मेजरमेंट्स में शो करते हैं, मे बी एंगस्ट्रॉम की फॉर्म में हो तो हम मीटर में कन्वर्ट करने के लिए one angstrom equals to ten की power minus ten metre and one picometre equals to ten की power minus twelve metre. R covalent यानी कि कोवेलेंट रेडियस इक्वल्स टू, अब दो एटम आपस में कोवेलेंट, कोवेलेंटली बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, यानी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कर रहे हैं, तो उनके बीच का हम कोवेलेंट रेडियाई कैसे करते हैं, निकालते हैं। आर ए बी जो दोनों न्यूक्लियस के बीच का जो डिस्टेंस है उनका half, half of the distance between the two nuclei, ठीक है, इसे बोलेंगे हम कोवेलेंट रेडियाई, आर कोवेलेंट। ये आप सब पढ़ चुके हैं पहले वाले चैप्टर में। R covalent equals to R A B upon two. Next second वाला ये वॉन्डरवॉल रेडियाई है। वॉन्डरवॉल रेडियाई में वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, ये शेयरिंग नहीं करती, ना ही अट्रैक्शन होता है इनके बीच में, तो ये थोड़ा दूर दूर होते हैं atoms. Van der Waals radii equals to दो न्यूक्लियर जो कि वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से अटैच हैं, इनके बीच के डिस्टेंस का जो हाफ होता है वो वॉन्डरवॉल रेडियस होता है। अब यहाँ पे, अ, कोवेलेंट रेडियाई दे रखी है, bond length O H, oxygen hydrogen के बीच की जो बॉन्ड लेंथ होती है 96, कार्बन हाइड्रोजन के बीच की बॉन्ड लेंथ है 107, then carbon carbon double bond 134 angstrom. ये सारे एंगस्ट्रॉम में दे रखी है। Factor which, uh, which factor affect the bond length, ऐसे कौन से फैक्टर है जो बॉन्ड लेंथ को अफेक्ट करते हैं। बॉन्ड मल्टीप्लिसिटी, मल्टीप्लिसिटी का मतलब बॉन्ड कैसा है, सिंगल बॉन्डेड है, एक एक की शेयरिंग हुई है, दो दो की शेयरिंग, डबल बॉन्डेड है या ट्रिपल बॉन्डेड है। तो bond length is inversely proportional to bond multiplicity. Bond multiplicity, अगर आपका बॉन्ड की मतलब मल्टीप्लिसिटी बढ़ रही है, यानी कि डबल बॉन्डेड ट्रिपल बॉन्डेड अगर कंपाउंड है, it means उनकी जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या है, छोटी है, ठीक है। और जितना आपका सिंगल बॉन्डेड है कंपाउंड उतनी उसकी बॉन्ड लेंथ होगी। Next second is size of atom is directly proportional to bond length. जितना एटम का साइज छोटा होगा, ठीक है, उतनी ही बॉन्ड लेंथ भी छोटी होगी, वो एटम के साइज पर डिपेंड करेगी। तो इसलिए यहाँ पे लिखा है bond length is directly proportional to size of atom. Atom का साइज छोटा तो बॉन्ड भी आपका छोटा। अगर आपका बॉ-, अ, साइज एटम का बिग, अ, लार्ज होता जा रहा है तो बॉन्ड भी लार्ज होता जाएगा।
Next is bond angle, the average angle between the orbital containing bonding electron pair around the central atom. जो भी बॉन्ड, बॉन्ड फॉर्म हो रहा है बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन के बीच में और सेंट्रल एटम के बीच में, तो उनके बीच में एंगल, अ, एवरेज, उनके बीच का जो एवरेज एंगल है उसको हम बॉन्ड एंगल बोलते हैं। Central atom in a molecule. Express in degree, इसको हम डिग्री में या मिनट में या सेकंड में एक्सप्रेस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मीथेन है, methane molecule C H four, C H four के बीच का हर एंगल, हर carbon hydrogen, hydrogen carbon hydrogen के बीच का जो एंगल है वो 109.5 डिग्री है। ऐसे हम वाटर की बात करें तो एच ओ एच के बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो है 104.5 डिग्री। ऐसे ही अमोनिया में हाइड्रोजन नाइट्रोजन हाइड्रोजन के बीच का H N H bond 107 degree. Third is bond enthalpy. What is bond enthalpy? The amount of energy. Bond को ब्रेक करने के लिए, बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड है उसको हम बॉन्ड एंथैल्पी बोलते हैं। यहाँ पे लिखा है the amount of energy required to break one mole of bond of a particular type between atoms in the gaseous state, this is called the bond enthalpy. H two, यहाँ पे एच टू कोई मॉलिक्यूल है, इस, इसके बॉन्ड को, इनके बीच में सिंगल सिंगल बॉन्ड होता है, इनको ब्रेक करने के लिए to form the gaseous ion H N H to form the required bond energy delta H equals to four three five point eight kilo joule per mole. और यहाँ पे हम जो बॉन्ड एनर्जी लेंगे वो लेंगे किलो जूल पर मोल में। What factors which affect the bond enthalpy? Bond enthalpy को कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं? First is size of bonded atom. Size of atom is, uh, inversely proportional to bond enthalpy. Atom का साइज जितना छोटा होगा वो बो-, uh, उतनी ही अट्रैक्टिवली इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस आपस में फोर्स से बॉन्डेड रहेंगे, ठीक है। अब बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना है तो उसको ब्रेक करने के लिए एनर्जी भी ज़्यादा देनी पड़ेगी, इसलिए उसकी बॉन्ड एंथैल्पी ज़्यादा होगी। तो smaller the size greater will be bond enthalpy and greater the size smaller will be bond enthalpy. Oppositely ये इक्वल्स टू होते हैं, size of atom is inversely proportional to bond enthalpy. Next second is bond length. Bond length पर कैसे डिपेंड करेगा बॉन्ड एंथैल्पी? बॉन्ड लेंथ जितनी ज़्यादा बड़ी होगी, ठीक है, बॉन्ड लेंथ जितनी ज़्यादा आपकी बड़ी है इट मीन्स बॉन्ड एंथैल्पी उतनी कम लगेगी आपकी। बॉन्ड अगर छोटा है आपका बॉन्ड, बॉन्ड अगर छोटा बन रहा है, अब छोटा कब बनता है? जब स्मॉल साइज होता है। अगर आपका छोटा बॉन्ड बन रहा है तो उसको ब्रेक करने के लिए आपको एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ती है। जैसे आप छोटे सा लकड़ी का आप टुकड़ा ले लीजिए, अगर आपके पास छोटी सी लुक-, लकड़ी का टुकड़ा है तो आप उसको तोड़ने में बहुत मेहनत लग-, लगेगी, बट एक बड़ी सी लकड़ी ले आइए तो उसको तोड़ने में आसानी से वो टूट जाएगा कम एनर्जी के साथ। तो वैसे ही यहाँ पर बॉन्ड लेंथ ही है, जितना बड़ा आपका बॉन्ड, जितनी उसकी बॉन्ड लेंथ यानी कि लंबा है बॉन्ड, तो उसको ब्रेक करने के लिए कम एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। और जितना छोटा बॉन्ड होगा, बॉन्ड लेंथ उसकी कम है, इट मीन्स उसको ब्रेक करने के लिए बॉन्ड एंथैल्पी यानी बॉन्ड ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी लग रही है वो ज़्यादा लगेगी। तो shorter bond length greater bond enthalpy.
ये इसके कुछ बॉन्ड पैरामीटर थे। नेक्स्ट हम टर्न पे लेंगे रेजोनेंस। Thank you.